बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायकों में। तो मेरे प्यार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि pulao कैसे बनाया जाता है, कब दम लगाना है, कब दम उठाना है, कितना पानी जाएगा चावलों में, कौन से मसाले कब डालने हैं और कौन से मसाले बिल्कुल नहीं डालने। बहुत सी ऐसी गलतियां हैं जो आप pulao में करते हैं और इंशाअल्लाह आज मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा डिटेल के साथ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कढ़ाई में हाफ कप हम लेंगे कुकिंग ऑयल का और एक बड़े साइज़ का प्याज इसमें हम बारीक काट के ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने प्याज को ब्राउन नहीं करना, सिर्फ गोल्डन करना है, ठीक है। गोल्डन होते ही आपने इसे में अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर के ऐड कर देना है और अब इस चम्मच लहसुन को अदरक के साथ आपने अच्छे से पकाना है, कम से कम दो से तीन मिनट। अगर आपको लगे कि ये मसाला जल रहा है आप फ्लेम कम कर दें, लेकिन तीन मिनट दो मिनट आपने ज़रूर देने, वरना लहसुन की स्मेल नहीं जाती। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमारे पास हाफ के जी mutton है, थोड़ा सा पानी साथ ऐड कर देते हैं ताकि ये जो प्याज है मज़ीद डार्क ना हो और pulao का कलर जो है वो ब्लैक ना हो। अच्छे से इसकी हम भुनाई करेंगे यहीं पे इस गोश्त की। और अब इसमें जाएंगे खड़े मसाले। याद रखिएगा स्टार्ट में कभी भी खड़े मसाले ऐड नहीं करते। तो इसमें दो छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग, दो काली इलायची, दो बादियन के फूल और एक तेज़पात ऐड करेंगे। इससे चिकन की स्मेल दूर होती है और लौंग से pulao का बहुत ही शानदार अरोमा आता है। चलें जी, अब इसमें दो टीस्पून नमक की ऐड करेंगे, दो टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, ठीक है। पाउडर वाली आपने ऐड नहीं करनी, उससे भी चावलों का कलर डार्क हो जाता है और हल्दी भी इसके अंदर नहीं जाएगी और कोई मसाला नहीं, सिर्फ ये दो मसाले ऐड होंगे, ठीक है। चलें जी, अच्छे से बुनाई के बाद तकरीबन बारह तेरह मिनट की हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, एक गिलास, जिसमें ये गोश्त अच्छे से गल जाए, ठीक है। ये सिर्फ गलाई के लिए पानी ऐड किया मैंने। हम इसके ऊपर ढक्कन रखेंगे कोई पच्चीस मिनट के लिए, ठीक है। अगर आप प्रेशर कुकर में पकाना चाहते हैं तो आप इसको बारह से चौदह मिनट की सीटी पे रखेंगे, ठीक है। ढक्कन रख देते हैं, मिलते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन पच्चीस मिनट लगे इस गोश्त को गलने के लिए। इन केस अगर ये ना गले तो आप इसको मज़ीद पका लें, ठीक है। गोश्त की कंप्लीट पकाई यहीं भी होगी। यहाँ पे इसमें हम दही ऐड करेंगे। दही बहुत ज़रूरी होता है pulao के अंदर, ये चावलों के अंदर एक जूसी सा फ्लेवर लेके आता है, ठीक है। ज़रूर ऐड करेंगे अच्छे से फेंट कर। अब इसके अंदर आपने खुश्क मसाले ऐड करने हैं गोश्त की गलाई के बाद। वन टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे। यहाँ पे काली मिर्च साबुत ही हाफ टी स्पून जाएगी। ये है हमारे पास आलू बुखारा चार से पाँच और इमली वन टेबल स्पून के करीब। इससे चावलों में बहुत ही एक शानदार सा ग्लो आता है, एक शानदार सा फ्लेवर निकलता है, खट्टा सा, बहुत ही करारा सा। चलें जी, अच्छी सी पकाई के बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। अच्छा, ये गिलास भर कर मैंने चावल लिए थे, ठीक है, और यही डेढ़ गिलास में इसमें पानी के ऐड करूँगा। ये तकरीबन चार सौ ग्राम के करीब चावल थे और ये लें जी, ठीक है, जितने चावल थे उससे डेढ़ गुना मैंने पानी यूज़ किया है। अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छा, यहाँ पे आपने इसके अंदर चावल ऐड नहीं करने, ठीक है। चावल आपने कब ऐड करने हैं? जब अच्छे से यखनी में उबाल आ जाएगा, ठीक है, जब ये बॉयल होना शुरू हो जाएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अब जाके आपने इसके अंदर चावल ऐड करने हैं, वरना चावल फूल जाते हैं और हलवा से बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगली बात जो बहुत अहम है वो ये कि दम इसको कब लगाना है। हल्की इसकी मिक्सिंग करेंगे, फ्लेम को हम फुल हाई रखेंगे। जब भी चावल ऐड हो जाते हैं तो फ्लेम हाई ही रहता है तब तक जब तक कि चावल कंप्लीट यखनी को ना पी लें, ठीक है। अभी देखिए यखनी है, अभी हम इसको दम नहीं लगाने वाले, ठीक हो गया। अब इस यखनी के अंदर इमली है, आलू बुखारा है, दही है, इन सभी चीज़ों का एक ऐसा जूसी फ्लेवर आएगा चावलों में कि यकीन करें आपको मज़ा आ जाएगा। पानी चावलों ने अच्छे से पी लिया, यखनी को पी लिया। अब आपने फ्लेम ऑफ कर देना है और बहुत ही आराम के साथ यहाँ पे टमाटर है जिनके बीज मैंने निकाल लिए थे, ठीक है। ये टमाटर, ये अदरक और हरी मिर्चें यहीं एंड पे ही जाएंगी। क्यों? क्योंकि हमें इसकी फ्रेश खुशबू चाहिए, हमें इनका क्रंच भी चाहिए, तो ये इसलिए एंड पे यूज़ किए जाते हैं pulao के अंदर। अब आपने ढक्कन रख देना है, नीचे तवा रख देना है। 15 से 20 मिनट का हम दम लगाएंगे और स्टार्ट में 1 मिनट फ्लेम हाई होगा ताकि तवा गर्म हो जाए, फिर लो सा फ्लेम होगा, बिल्कुल लो। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो यहाँ पे देखिए जो इसके हरी मिर्चें हैं वो भी डन है और जो टमाटर हैं बहुत जूसी हो चुके हैं, अदरक का फ्लेवर भी आ रहा है और चावल भी आपको बहुत जूसी लग रहे हैं। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दूसरे मारा में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, eid Special Recipe के लिए, mutton recipes के लिए, कलेजी रेसिपीज़ के लिए, बीफ रेसिपीज़ के लिए और pulao Recipe के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।